हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल photography lovers में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं निकॉन Z6 कैमरे के बारे में। इस वीडियो में हम देखेंगे निकॉन Z6 में आप किस तरह से कलर को एडजस्ट कर सकते हो, पिक्चर प्रोफाइल की सेटिंग कैसे कर सकते हो और साथ ही देखेंगे कि कौन-कौन से फैक्टर हैं जो आपके कलर को इफेक्ट करते हैं और कौन-कौन सी सेटिंग्स को आपको इसमें चेंज करना होगा जिससे आपका जो कलर है वो अच्छा आए और आपका वीडियो या फोटो आउटपुट अच्छे से आपको देखने को मिले। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूंगी, अगर आप रो फोटोग्राफी करते हो तो जो आपका कलर करेक्शन है वो उतना मायने नहीं रखता, क्योंकि जो भी काम होगा कलर करेक्शन वगैरह का वो आपके जो सॉफ्टवेयर होगा कंप्यूटर में उसके ऊपर होगा। तो रो फोटोग्राफी में कैमरे की सेटिंग वगैरह को ज़्यादा छेड़ने की जरूरत नहीं होती है, उसके लिए आपको बस नॉर्मल चीज़ें चेंज करनी होती हैं। लेकिन आज मैं जो बताने वाला हूँ वो जेपेक्स फोटो के लिए है। जैसे मान लीजिए आप रो फोटो की जगह जेपेक्स फोटोज यूज करते हो, मतलब कैमरा है वही आपकी जो फोटो है उसको प्रोसेस करके जो कलर वगैरह है उसको एडजस्ट करके आपके सामने जो फाइनल आउटपुट देता है उस तरह की फोटो यूज करते हो तो उसके लिए काफी मायने रखने वाला है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह से निकॉन Z6 में कलर को सेट कर सकते हो और कौन-कौन सी सेटिंग्स को आपको चेंज करना होगा जिससे आपका जो आउटपुट है वो शानदार आए। तो आज का जो वीडियो है वो मेनली फोटोग्राफी की जो व्हाइट बैलेंस की सेटिंग है उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। सेम इसी तरह से वीडियोग्राफी की सेटिंग भी होगी और अगर आप चाहते हो कि फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी दोनों में एक ही सेटिंग हो, मतलब आप फोटोग्राफी में जो कलर की सेटिंग चेंज करो तो आपकी जो वीडियोग्राफी में चेंज हो जाए, उसके लिए आपको इसमें जो वीडियोग्राफी में ऑप्शन आता है सेम एज फोटोग्राफी सेटिंग, तो उसको ऑन करना होगा, जिससे आप करेक्शन करोगे फोटोग्राफी के लिए वो आपकी जो वीडियो में अप्लाई हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो मैं आज आपको बताने वाला हूं जो फोटोग्राफी में अपन सेटिंग्स यूज करते हैं उसके बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको जो व्हाइट बैलेंस सेट करने के लिए सबसे पहले जाना होगा मेन्यू में। मेन्यू में जाने के बाद आपको जो सेकंड ऑप्शन देखने को मिलता है फोटो शूटिंग मेन्यू, इसमें जाना होगा। इसमें जाने के बाद आपको जो स्क्रॉल करते हुए आप नीचे जाओगे तो आपको देखने को मिलेगा व्हाइट बैलेंस का ऑप्शन है। मैं आपको बता दूं जो मेन कलर होता है, जिसे ज्यादातर कलर यहीं से सेट हो जाता है, उसके बाद जो माइनर सेटिंग्स होती है, जो आपकी जो फोटो वीडियो की शार्पनेस हो गई, सेचुरेशन, कलर करेक्शन, कॉन्ट्रास्ट, ये सभी बढ़ाना हो गया, ये आपको दूसरी सेटिंग्स में जाके बढ़ाना होता है। लेकिन जो कलर की सेटिंग है वो यहीं से हो जाती है और थोड़ी बहुत माइनर सेटिंग्स हैं वो आपको और चेंज करनी होती है जिससे आपका कलर शानदार आता है और आउटपुट आपको शानदार देखने को मिलता है। तो सबसे पहले आपको व्हाइट बैलेंस सेट करने के लिए व्हाइट बैलेंस के ऑप्शन पे आना होगा। व्हाइट बैलेंस के ऑप्शन में आने के बाद आपको बहुत से प्रीसेट मोड्स देखने को मिलेंगे। जो प्रीसेट आते हैं, मतलब कंपनी की तरफ से जो प्रीसेट डिजाइन किए हुए होते हैं, जिनमें आपको कुछ भी चढ़ने की जरूरत नहीं होती है, आप इनको डायरेक्ट यूज कर सकते हो। और अगर आपको थोड़ा बहुत चेंज करना हो तो आप इसमें चेंज भी कर सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो अपने हिसाब से। तो इसमें आपको बहुत से ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे natural, auto, direct sunlight, cloudy, shade, ये सभी आपको देखने को मिलते हैं। तो इनमें जो ऑप्शंस बने हुए हैं, नेचुरल लाइट ऑटो है, इसमें आपको जो नेचुरल लाइट आती है और उसको भी जो कैमरा है वो ऑटोमेटिकली कैच करता है अपने हिसाब से, कम या ज्यादा करनी होती है तो उस हिसाब से ये कलर को कैच करता है और आपको आउटपुट देता है। इसको आप थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हो, जैसे अगर आप इसको ओपन करोगे तो आपको जो, जो कलर बार्स का ऑप्शन है वो खुल के आएगा, उसमें आप कलर को एडजस्ट कर सकते हो। तो मेनली कलर उसी कलर बार से एडजस्ट होता है। उसका वीडियो भी मैंने बना रखा है, आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, वहां से आप देख सकते हो किस तरह से कलर बार में कलर सेट होता है। इसके बाद जो डायरेक्ट सनलाइट वगैरह है, क्लाउडी वगैरह है, ये सभी ऑप्शन अपने को देखने को मिलते हैं। डायरेक्ट सनलाइट का ऑप्शन हो गया, जैसे मान लो डायरेक्ट सनलाइट आपकी जो ऑब्जेक्ट है उसमें आ रही है तो आप डायरेक्ट सनलाइट में कलर सेट कर सकते हो, क्लाउडी पे सेट कर सकते हो, शेड पे सेट कर सकते हो। शेड पे मतलब पीछे कोई ऑब्जेक्ट है और उसकी आपके ऑब्जेक्ट में छांव आ रही है तो आप शेड का ऑप्शन यूज कर सकते हो। तो इस तरह से जो प्रीसेट मोड्स हैं इनका यूज कर सकते हो। व्हाइट बैलेंस के लिए आप ऑटो का भी यूज कर सकते हो। इसमें आप जैसे ही ऑटो खोलोगे आपको तीन प्रीसेट मोड्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि auto zero, auto one, auto two. Auto zero है वो आपकी जो वार्म लाइट है, जैसे रेड वगैरह जो धूप आ रही है उसको डाउन कर देता है, और ऑटो टू है वो आपकी जो वार्म लाइट है उसको बढ़ा देता है। लेकिन ऑटो वन है वो ओवरऑल आपका जो एटमोस्फियर है उसके हिसाब से एडजस्ट होता है। तो मेनली ऑटो वन सबसे ज्यादा काम आता है। आप ऑटो जीरो, ऑटो वन या ऑटो टू कोई सा भी यूज कर सकते हो अपनी सुविधा के अनुसार। और आप जिस लोकेशन पे शूट करते हो उस लोकेशन के हिसाब से जो आपको कंफर्टेबल लगे उसके ऊपर आप काम कर सकते हो। तो इसमें भी आप जो कलर बार्स हैं उसमें जाके कलर को थोड़ा बहुत इधर उधर कर सकते हो, कम या ज्यादा बढ़ा सकते हो। तो इस तरह से यहाँ से आप कलर सेट कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लीजिए ये सेटिंग्स तो सबको पता होती है नॉर्मली। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी जो एडिशनल सेटिंग्स है उनके बारे में। चलिए अपन पहले देखते हैं जो पिक्चर स्टाइल की सेटिंग है उसके बारे में। तो जैसे ही आप मेन्यू में आते हो, मेन्यू में आपको जो व्हाइट बैलेंस है उसके नीचे सेट पिक्चर कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको आप जैसे ही ओपन करते हो आपके सामने बहुत सी पिक्चर स्टाइल्स ओपन होके आती हैं, मतलब प्रीसेट पिक्चर कंट्रोल या प्रीसेट पिक्चर प्रोफाइल्स हैं वो आपके सामने खुल के आती हैं, जैसे standard, neutral, vivid, monochrome, portrait, landscape, ये सभी आपके सामने ओपन होके आती है। इन पिक्चर कंट्रोल्स को आप एक तरह से फिल्टर मान सकते हो, जैसे मोबाइल में फिल्टर आते हैं उसी तरह से ये काम करता है। लेकिन मोबाइल और कैमरे में इतना फर्क होता है कि मोबाइल वाले फिल्टर्स को आप कस्टमाइज नहीं कर सकते, इनको आप कस्टमाइज कर सकते हो अपनी सुविधा के अनुसार। इसमें शार्पनेस, कॉन्ट्रास्ट और सेचुरेशन वगैरह ये सभी बढ़ा या कम कर सकते हो आप अपने हिसाब से, आपको जैसा रिजल्ट चाहिए उसके हिसाब से आप इनको एडजस्ट कर सकते हो। ज्यादातर काम होता है स्टैंडर्ड पे होता है, और स्टैंडर्ड की जो कस्टमाइज सेटिंग है वो मैंने पहले वीडियो में बता रखी है, उसकी लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप देख सकते हो। और निकॉन के लगभग सभी कैमरों में सेम ही पिक्चर कंट्रोल की सेटिंग्स होती है, बस इतना फर्क हो सकता है कि कुछ में ऑप्शन ज्यादा देखने को मिलते हैं, कुछ में कम देखने को मिलते हैं। तो आई बटन में जाके आप देख सकते हो। जो पिक्चर कंट्रोल की सेटिंग है जैसे सेचुरेशन वगैरह, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, इन सभी को एडजस्ट करना मैंने वीडियो में बता रखा है। आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, वहां से जाके आप देख सकते हो। तो इस कैमरे में कुछ एक्स्ट्रा फंक्शंस अपने को देखने को मिलते हैं, जैसे क्रिएटिव पिक्चर कंट्रोल देखने को मिलते हैं। जो एक क्रिएटिव पिक्चर कंट्रोल्स हैं इनको आप एडजस्ट नहीं कर सकते हो, ये एज it is जैसे अपने मोबाइल में फिल्टर काम करते हैं उसी तरह से ये काम करते हैं। इनको आप बस अप्लाई करके यूज कर सकते हो, इनको कस्टमाइज नहीं किया जा सकता। तो इसमें आपको 20 के लगभग जो फिल्टर्स देखने को मिलेंगे उनको आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हो। सेट पिक्चर कंट्रोल के बाद आपको मैनेज पिक्चर कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ से आप जो सभी पिक्चर्स हैं उनको एडजस्ट और सेव कर सकते हो। इसके बाद अपने को ऑप्शन देखने को मिलता है कलर स्पेस का। कलर स्पेस में आपको एस आर जी बी और एडोबी आर जी बी का ऑप्शन देखने को मिलता है। इनमें से आप एस आर जी बी या एडोबी आर जी बी कोई सा भी यूज कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि एस आर जी बी आप यूज कीजिए, क्योंकि जो कलर करेक्शन और शार्पनेस है वो आपको एस आर जी बी में शानदार देखने को मिलती है। एडोबी आर जी बी में अगर आप रो फोटोग्राफी करते हो तो एडोबी आर जी बी कर सकते हो। इसके बाद अपने को देखने को मिलता है active daylight. Active daylight mainly आपकी जो लाइट और जो कलर की शार्पनेस वगैरह है उनके लिए काम आता है। जैसा कि मैं आपको इसके दो रिजल्ट दिखाता हूँ, जैसे आप देख रहे हो कि एक तो विदाउट एक्टिव डिलाइट है और एक विथ एक्टिव डिलाइट है। इसमें आप फर्क साफ देख सकते हो, तो आप इसका भी यूज कर सकते हो अपने कलर को एडजस्ट करने के लिए। तो इस तरह से एक्टिव डिलाइट में बहुत से ऑप्शन देखने को मिलते हैं। इसमें आप इसको यूज कर सकते हो नॉर्मल में, हाई में, लेकिन एक्स्ट्रा हाई में यूज करते हो तो जो आपका फोटो और वीडियो है उसका थोड़ा सा रिजल्ट डाउन देखने को मिलता है। तो आप इसको ऑटो में भी यूज कर सकते हो और हाई में भी यूज कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आप इसको नॉर्मल या हाई में यूज कीजिए, एक्स्ट्रा हाई वगैरह में आप इसको यूज मत कीजिए। तो इसके बाद अपने को देखने को मिलता है लॉन्ग एक्सपोजर एनआर, मतलब long exposure noise reduction. Long exposure में होता यह है कि अगर आप बड़ा लेंस यूज कर रहे हो, जैसे सत्तर दो सौ लेंस यूज कर रहे हो, तो उसमें अब अगर आप नॉइज को रिड्यूस करना चाहते हो तो इसको ऑन रखिए, और अगर आप नहीं करना चाहते मतलब नॉर्मल फोटो लेना चाहते हो तो इसको ऑफ रख सकते हो। इसमें होता यह है कि जो प्रोसेसर है वो आपके जो फोटो में नॉइज आएगा उसको रिड्यूस करने का काम करेगा। तो आप अपने हिसाब से इसको यूज कर सकते हो। अगर आपको नॉइज हटाना है तो इसको आप ऑन रख लीजिए और नॉइज नहीं हटाना है तो इसको ऑफ रख लीजिए। इसके बाद अपन को ऑप्शन देखने को मिलता है हाई I S O N R, मतलब high I S O noise reduction. जैसा कि आपको पता है कि अगर अपन कैमरे में I S O बढ़ाते हैं तो जो नॉइज है वो काफी बढ़ जाता है। तो जो इसके नॉइज को कम करने के लिए आप हाई I S O N R का यूज कर सकते हो, और ये हमें जो बैकग्राउंड ब्लर है उसमें भी हेल्प करता है। तो आप इसको ऑन या ऑफ अपने हिसाब से रख सकते हो। तो जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दो एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसा एक फोटो है वो विदाउट हाई ISO NR है और एक है विथ हाई आईएसओ एनआर। इसमें जो आपकी फोटो है वो स्मूथ हो जाती है और जो नॉइज है वो डाउन हो जाता है। तो आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हो, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इसमें तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, उसमें से आप लो या नॉर्मली यूज कीजिए, हाई में आपको यूज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें जो आपकी फोटो है वो बहुत ज्यादा स्मूथ हो जाएगी। आपका नॉइज तो बहुत कम हो जाएगा, लेकिन जो फोटो है वो बहुत स्मूथ हो जाएगी, मतलब धुंधली सी फोटो हो जाएगी, मतलब आपको लगेगा कि जैसे फोटो आउट हो रखी है। तो आप इसको नॉर्मल तक यूज कीजिए, और अगर आप नॉर्मल आईएसओ पे फोटो शूटिंग कर रहे हो तो आप इसको ऑफ रख लीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद आपको ऑप्शन देखने को मिलता है विगेट कंट्रोल्स। विगेट कंट्रोल्स ये होते हैं, जैसे मान लीजिए आप कोई बड़ा लेंस यूज कर रहे हो, जो आपके कॉर्नर्स हैं उन पे आपको हल्का डार्कनेस देखने को मिलता है, उसको रिमूव करने के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। जैसा कि मैं आपको एक फोटो दिखा देता हूँ, उसमें आप साफ देख सकते हो कि जो आपके कॉर्नर्स हैं उसमें आपको हल्की हल्की डार्कनेस दिखाई दे रही है, लेकिन जो दूसरी फोटो है जिसमें मैंने विगेट कंट्रोल को ऑन कर रखा है उसमें आप देख सकते हो कि आपको कोई कॉर्नर पे डार्कनेस दिखाई नहीं दे रही है। तो आप इसको ऑन भी रख सकते हो, ऑफ भी रख सकते हो। अगर आपके फोटोज के कॉर्नर पे ज्यादा डार्कनेस आ रही है तो इसको हाई तक यूज कर लीजिए, अगर कम आ रही है तो नॉर्मल, और हल्की फुल्की आ रही है तो इसको लो पे यूज कर सकते हो। और अगर आपको कॉर्नर डार्क चाहिए तो आप इसको ऑफ भी रख सकते हो, ये आपके हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो। तो दोस्तों ये सेटिंग्स आपको कलर करेक्शन के साथ साथ अपने कैमरे में करनी होती है, जिससे जो आपका आउटपुट है वो काफी शानदार आता है। और ये सेटिंग्स आपको निकॉन के लगभग सभी कैमरों में देखने को मिलेगी, तो आप किसी भी कैमरे में इसको अप्लाई कर सकते हो। लेकिन जो मैंने अभी आपको समझाया है, ये मेरे पास अभी निकॉन का Z6 camera है, उसमें मैंने आपको बताया है। तो इस हिसाब से आप अपने कैमरे को एडजस्ट कर सकते हो। और अगर आप निकॉन के कैमरों की सेटिंग्स के बारे में और जानना चाहते हो, जैसे पिक्चर कंट्रोल के फुल सेटिंग के बारे में जानना चाहते हो, तो आपको आई बटन में वीडियो की लिंक मिल जाएगी, वहां से आप देख सकते हो। और जो एंड स्क्रीन पे वीडियो जाते हैं वहां पे भी आपको बहुत से कैमरों की जो लिंक्स है वो मिलेंगी, वहां से आप देख सकते हो और कैमरा चलाना आसानी से सीख सकते हो। तो दोस्तों ये थी निकॉन Z6 की जो कलर करेक्शन के साथ साथ कुछ एडिशनल सेटिंग्स जिनको आप ट्रेडिशनल फोटोग्राफी में यूज कर सकते हो और आप अगर नॉर्मल फोटोग्राफी करते हो तो उसमें भी आप यूज कर सकते हो, जिससे आपका जो फोटो का आउटपुट है वो अच्छा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए कैमरे की जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, टाटा, बाय बाय।